नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है अट्ठाईस अप्रैल गुरुवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्यों से सतर्कता बरतने और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने को कहा है। पीएम मोदी ने बुधवार को राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ कोविड स्थिति पर ऑनलाइन बैठक की और पूरी स्थिति की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि देश में गर्मी तेजी से बढ़ रही है, जिसके कारण अक्सर आग लगने की घटनाएं हो जाती है। इसलिए सभी राज्यों को सभी अस्पतालों समेत सभी स्वास्थ्य सुविधा केंद्रों की सुरक्षा की जाँच करनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि ये गर्व का विषय है कि छियानवे प्रतिशत नागरिकों को कोविड का पहला टीका लगाया जा चुका है और पंद्रह वर्ष से अधिक की आबादी में से पिचासी प्रतिशत लोगों को कोविड के दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। उन्होंने संक्रमण की शुरुआत में ही रोकने और बच्चों के टीकाकरण को प्राथमिकता देते हुए कहा कि कोरोना महामारी के विरुद्ध सक्रियता और सामूहिकता के साथ काम करना होगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि कोरोना के संक्रमण में बढ़ोतरी को एक चेतावनी के तौर पर लेकर हम सबको पुनः कोविड प्रोटोकॉल की पालना शुरू कर देनी चाहिए। गहलोत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कोरोना की परिस्थितियों पर आयोजित मुख्यमंत्रियों की वर्चुअल बैठक में भाग लेने के बाद सोशल मीडिया पर बुधवार को ये बात कही। उन्होंने कहा कि ब्रिटेन, जर्मनी और चीन समेत तमाम देशों में कोविड के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। देश के कुछ हिस्सों में भी संक्रमण में बढ़ोतरी हुई है। राजस्थान सरकार ने खनन पट्टों से निकलने वाले खनिज पर देय राजस्व की वसूली के लिए इक्कीस जिलों के पचपन रॉयल्टी ठेकों की ई प्लेटफॉर्म पर नीलामी प्रक्रिया शुरू कर दी है। राज्य के खान विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने बताया कि इससे पहले इसी माह उन्नीस जिलों के तिहत्तर रॉयल्टी ठेकों की ई नीलामी प्रक्रिया आरंभ की जा चुकी है। चूरू जिले की रिक्त और नई उचित मूल्य दुकानों के आवंटन के लिए इंटरव्यू तेरह मई से होंगे। जिला रसद कार्यालय में इंटरव्यू का आयोजन तहसीलवार होगा। जिले में अभी एक सौ उनतीस उचित मूल्य की दुकानें रिक्त हैं। डीएसओ सुरेंद्र महला ने बताया कि जिले में आठ सौ नब्बे उचित मूल्य की दुकान है। इनमें से एक सौ उनतीस उचित मूल्य की दुकानें अभी रिक्त पड़ी है। इनके लिए दो सौ पैंतालीस आवेदन प्राप्त हुए हैं। इन दुकानों के लिए तेरह मई से तहसीलवार इंटरव्यू लिए जाएंगे। महला ने बताया कि इंटरव्यू के लिए संबंधित आवंटन सलाहकार समिति सदस्यों तथा संबंधित आवेदक को सूचित किया जा रहा है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों की आय में दो से दस गुना तक की वृद्धि होने का दावा करते हुए कहा कि ऐसे प्रगतिशील किसानों को गांव-गांव में जाकर खेती कर रहे लोगों को जागरूक करना चाहिए, जिससे वे भी समृद्ध बने। तोमर ने फसल बीमा पाठशाला कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि नवीनतम तकनीक और सरकार की कृषि संबंधी योजनाओं से जुड़े किसान समृद्ध हुए हैं और उनके परिवार में तरक्की हुई है। पिछले पाँच छः साल के दौरान ऐसे किसानों की आय दो से दस गुना तक बढ़ी है। उन्होंने कहा कि ये किसान कृषि राजदूत बनकर गांव-गांव में जाएं तो खेती की अर्थव्यवस्था मजबूत हो जाएगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों से पेट्रोल डीजल पर वैट घटाने की अपील करते हुए बुधवार को कहा कि केंद्र सरकार के आर्थिक फैसला का लाभ सभी नागरिकों को मिलना चाहिए। पीएम मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक की। उन्होंने पेट्रोल डीजल की कीमतों का उल्लेख करते हुए कहा कि इनकी कीमतें घटाने के लिए केंद्र सरकार ने इन पर उत्पाद शुल्क घटाया था और राज्य सरकारों से भी वैट कटौती का अनुरोध किया था। कुछ राज्यों ने वैट घटाया, लेकिन कुछ ने ऐसा नहीं किया और आम जनता को लाभ नहीं दिया। राजस्थान की उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री शकुंतला रावत ने कहा कि आगामी अक्टूबर में होने वाले इन्वेस्ट राजस्थान 2022 समिट में 10 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का निवेश प्रदेश भर में होगा। श्रीमती रावत ने बुधवार को इन्वेस्ट राजस्थान 2022 के आयोजन के संबंध में विभागीय अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में ये बात कही। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार उद्योगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं कम समय में और एक ही छत के नीचे उपलब्ध कराएगी। राजस्थान में भीषण गर्मी के बीच बिजली संकट और गहरा रहा है, तभी तो गांवों के साथ अब शहरों में भी बिजली कटौती की जाएगी। जल्द ही कटौती का आदेश और समय तय कर दिया जाएगा। बड़ी बात यह है कि बिजली कटौती पर जनप्रतिनिधियों और विधायकों से चर्चा की गई है। उधर जमकर बिजली कटौती के विरोध में महिलाएं सड़कों पर उतरने लगी हैं। बुधवार को प्रतापगढ़ में महिलाओं ने बिजली कटौती और कम वोल्टेज की समस्या को लेकर भीषण गर्मी के दौरान प्रदर्शन किया। महिलाओं का आरोप था कि बिना बताए कई कई घंटे कटौती की जा रही है। राजस्थान में बिजली की डिमांड और आपूर्ति में तेजी से बढ़ रही अंतर के बीच ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी ने कहा कि अब शहरी क्षेत्रों में भी बिजली कटौती की जाएगी। कटौती अगले 24 घंटे के भीतर शुरू हो सकती है और शाम तक समय भी तय किया जाएगा। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित करने की मांग को लेकर राज्य स्तरीय किसान यात्रा बुधवार को कोटा पहुंची। यात्रा के कोटा पहुंचने पर सर्किट हाउस पर भारतीय किसान यूनियन के जिलाध्यक्ष भगवती प्रसाद के नेतृत्व में किसान प्रतिनिधियों ने स्वागत किया। साथ ही सर्किट हाउस से कलेक्ट्रेट तक किसान रैली निकाली गई। जयपुर हेरिटेज नगर निगम ने प्रशासन शहरों के संग अभियान को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। अधिक से अधिक लोगों को पट्टे बांटने के लिए अधिकारियों और कार्मिकों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। वहीं अभियान को सफल बनाने के लिए एक अलग से कमेटी का गठन किया जाएगा। इसे लेकर महापौर मुनेश गुर्जर और निगम आयुक्त अवधेश मीना ने बुधवार को बैठक कर अधिकारियों को विशेष निर्देश जारी किए। बैठक में महापौर मुनेश गुर्जर ने कहा कि प्रशासन शहरों के संग अभियान के द्वितीय चरण में ज्यादा से ज्यादा पट्टे जारी करने की पहली प्राथमिकता रहेगी। कांग्रेस पार्टी ने पंजाब और हरियाणा की अपनी राज्य इकाइयों का पुनर्गठन करने के बाद बुधवार को हरियाणा इकाई में बड़ा बदलाव करते हुए कुमारी शैलजा की जगह उदय भान को अध्यक्ष बनाया है। दलित समुदाय से आने वाले उदय भान पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के करीबी माने जाते हैं और होडल तथा हसनपुर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। पार्टी ने हरियाणा राज्य इकाई में अध्यक्ष के साथ चार कार्यकारी अध्यक्ष भी नियुक्त किए हैं। पार्टी के महासचिव के सी वेणुगोपाल द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार श्रीमती श्रुति चौधरी, रामकृष्ण गुज्जर, जितेंद्र कुमार भारद्वाज और सुरेश गुप्ता को कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
जयपुर के ठिकाना मंदिर श्री गोविंद देव जी की ओर से परकोटा गणेश मंदिर पर 21 और 22 मई को आयोजित होने वाले वैदिक और ज्योतिष सम्मेलन के लिए बुधवार को गणपति निमंत्रण दिया गया। परकोटे वाले गणेश जी मंदिर में संत महंतों ने भगवान गणपति को न्योता दिया। घाट के बालाजी के सुदर्शनाचार्य, काले हनुमान जी के युवाचार्य योगेश शर्मा, गोविंद देव जी मंदिर से मानस गोस्वामी, आचार्य पीठ सरस निकुंज के बड़े भैया, गिरधर गौशाला के गिरधारी दास पान वाले बाबा, महामंडलेश्वर मनोहर दास, बाल संत प्रिया शरण दास आदि संत महंतों ने गणपति को निमंत्रण दिया। राजस्थान में कोटा नगर निगम न्यास की टीम ने बुधवार को जेल प्रशासन को शंभूपुरा में आवंटित भूमि पर हो रहे अतिक्रमण को मुक्त करवाकर 9.08 हेक्टेयर भूमि सौंप दी। अब जेल प्रशासन इस भूमि पर नए जेल का निर्माण करवाएगा। नगर विकास न्यास के उप सचिव चंदन दुबे के नेतृत्व में आज तड़के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक प्रवीण जैन के नेतृत्व में भारी पुलिस बल ग्राम शंभूपुरा पहुंचा, जहां जेल को आवंटित की गई जमीन पर हो रहे अतिक्रमण को हटाया गया। न्यास सूत्रों ने बताया कि नए जेल के लिए आवंटित की गई भूमि पर अतिक्रमियों ने बाड़े, पशु के लिए शेड, टीन शेड और कुछ पक्के निर्माण कर रखे थे। ऐसी स्थिति में जेल प्रशासन को कब्जा पत्र सौंपने में परेशानी आ रही थी। राजस्थान लोक सेवा आयोग आगामी पाँच एवं छह मई को सहायक आचार्य चिकित्सा शिक्षा विभाग समीक्षा परीक्षा 2021 का अजमेर जिला मुख्यालय पर आयोजन करेगा। परीक्षा के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। अजमेर मुख्यालय पर आयोग के सचिव हरजी राम अटल ने बताया कि सहायक आचार्य से जुड़े चौदह विभिन्न विषयों की परीक्षा अजमेर में एक पारी में प्रातः दस से दोपहर एक बजे तक आयोजित की जाएगी। अभ्यर्थी के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। राजधानी जयपुर में लॉजिस्टिक कंपनी से करोड़ों रुपए के जवाहरात चोरी होने के मामले में पुलिस टीमें जांच में जुटी हैं। पुलिस ने लॉजिस्टिक कंपनी के अधिकारियों से जानकारी लेकर फरार कर्मचारियों की तलाश शुरू कर दी है। डीसीपी जयपुर वेस्ट ऋचा तोमर ने बताया कि सिंधी कैंप थाने में इस संबंध में मामला दर्ज कराया गया है। पुलिस ने कंपनी के मैनेजर धर्मेंद्र कुमार की रिपोर्ट पर फरार कर्मचारियों के बारे में जानकारी जुटाई है। पुलिस ने कर्मचारियों को पकड़ने के लिए सवाई माधोपुर स्थित उनके घरों पर दबिश भी दी है, लेकिन आरोपियों के साथ उनके परिजन भी घर में मौजूद नहीं हैं। ऐसे में फरार कर्मचारियों की गिरफ्तारी के लिए संभावित ठिकानों पर लगातार दबिश दी जा रही है। उन्होंने बताया कि चोरी हुए जवाहरात की कीमत करीब साढ़े सात करोड़ रुपए बताई जा रही है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।